परिचाय चात्रों, इन समीकरणों को देखो, ये समीकरण किस प्रकार के हैं? सर, ये रेखिक समीकरण है? बहुत अच्छा, और ये समीकरण किस प्रकार के हैं? यह भी एक रेकिक समीकरण है सेर तुम सही हो राहुल ये भी रेकिक समीकरण ही है लेकिन इसमें दो चर हैं अताह ये दो चरों वाला रेकिक समीकरण है आज मैं तुम्हें दो चरों वाले रेकिक समीकरण युग्म के बारे में बताऊंगा उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दो जरों वाले रैकिक समीकरण युग्म को समझना ग्राफिय विधी का वर्णन करना रैकिक समीकरणों के युग्म के हलकी बीज गणितिय विधी बताना प्रतिस्थापन विधी का वर्णन करना विलोपन विधी का वर्णन करना वजर गुणन विधी का वर्णन करना और दो जरों के रैकिक समीकरणों के युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरण का वर्णन करना दो जरों में रैकिक समीकरण युग्म वे समीकरण जो दो चरों के प्रयोग से लिखे जाते हैं, उन्हें दो चरों का रेखिक समीकरण युग्म कहते हैं दो चरों X और Y के रेखिक समीकरण युग्म का सामाने रूप निम्न है A1X जमा B1Y जमा C1 बराबर 0 जहां A1, B1, C1, A2, B2, C2 सभी वास्तविक संख्याए हैं और A1 वर्ग जमा B1 वर्ग 0 के पराबर नहीं है A2 वर्ग जमा B2 वर्ग 0 के पराबर नहीं है उधारण 4X घटा 5Y घटा 6 बराबर 0 और 8X जमा Y जमा 4 बराबर 0 ने X जमा Y बराबर 12 और 7 बराबर Y ग्राफ ये विधी 1 एक रैकिक समिकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता रैकिक समिकरणों का असंगत युग्म कहलाता है तुल्ले रैकिक समिकरणों के एक युग्म के आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं इस युग्म को दो चरों के रैकिक समिकरणों का आश्रित युग्म कहते हैं रैकिक समिकरणों का आश्रित युग्म सधैफ संगत होता है दो चरों के रैकिक समिकरण युग्म का आलेक दो रेखाओं द्वारा निरूपित होता है यदी रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेद करती हैं तो वह बिंदू समीकरण युक्म का अद्वितिय हाल होता है इस इस्थिती में समीकरण युक्म संगत होते हैं यदी रेखाएं संपाती हैं तो समीकरणों के आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं रेखा का प्रतेक बिंदू एक हल होता है। इस इस्थिती में समीकरण युक्म आश्रित यानि संगत होता है। और सबसे आखरी है कि यदी रेखाएं समानतर हैं तो समीकरणों का कोई हल नहीं होता। इस इस्थिती में समीकरण युक्म असंगत होता है। ग्राफिये विधी भाग दो यदि रहकिक समिकरणों का युग्म A1X जमा B1Y जमा C1 बड़ाबर शूने और A2X जमा B2Y जमा C2 बड़ाबर शूने दिया है तो निम्निलिखित इस्थिती प्रस्तुत हो सकती है एक A1 बटे A2 बराबर नहीं है B1 बटे B2 के इस इस्थिती में रहकिक समिकरण युग्म संगत होता है इस्थिती 2 A1 बटे A2 बराबर है B1 बटे B2 बराबर नहीं है C1 बटे C2 के इस इस्थिती में रैखिक समिकरण युग्म असंगत होता है इस्थिती तीन ए एक बटे ए दो बराबर है बी एक बटे बी दो बराबर है सी एक बटे सी दो गे इस इस्थिती में रैखिक समिकरण युग्म संगत और आश्रित होता है उधारण इन अनुपातों की तुल्ला करने पर ग्याद कीजे कि यदि रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करने वाले रैखिक समेकरण युग्म को निरूपित करती हैं तो वे समानतर होंगी या संपाती होंगी पहले हम क्यात करेंगे एक बटे एदो बी एक बटे बी दो और सी एक बटे सी दो फिर उनकी तुल्ना करेंगे अता हमें निम्न हल प्राप्त होंगे जैसा कि हम देख सकते हैं कि एए एक बटे एदो बराबन नहीं है भी एक बटे बी दो के अता रेखाएं परस पर प्रतिछेत करेंगी एक रैखिक समेकरण युग्म को हल करने की बीज गणितिये विधी जब रैखिक समेकरणों के हलों का निरूपित करने वाले बिंदूओं के निर्देशांग पूरांक ना हों तो ग्राफ ये विधी सुविधा जनक नहीं होती अता हम बीज गणितिये विधी का प्रयोग करते हैं बीज गणितिये विधियां तीन प्रकार की होती हैं प्रतिस्थापन विधी, विलोपन विधी और वजरुगुणन विधी प्रतिस्थापन विधी, प्रतिस्थापन विधी में हम एक समीकरण जिसे आप चिनना चाहें उसको एक चर जिसे आप चिनना चाहें उसके लिए हल करके इसका मान दूसरे समीकरण में चैनीत चर के मान के लिए प्रतिस्थापित कर देते हैं फिर आप पहला समीकरण पुना हल कर लेते हैं, आईए एक उधारण हल करें, x जमावाई बराबर 20, x घटावाई बराबर 10, चरण एक, आपके पास दो समीकरण हैं, पहला या दूसरा कोई समीकरण चुन लीजिए, और इसे x या y के लिए हल कीजिए, आईए x घटा y पराबर 10 चुनें, और इसे x के लिए हल करें, दोनों पक्षों में y चोड़ने पर हमें x बराबर 10 जमावाई प्राप्थ होता है, चरण तो, अब सबसे उपर के समीकरण में x का मान रखें, x जमावाई पराबर 20 का प्रेयोग करके x को हटा दीजिए, और 10 जमावाई लिखें, क्योंकि x बराबर 10 जमावाई है, हमें 10 जमावाई बराबर 20 प्राप्थ होगा, दोनों पक्षों में से 10 घटाने पर हमें 2 y बराबर 10 प्राप्थ होगा, अब दोनों पक्षों को दो से विभाजित करने पर हमें y बराबर 5 प्राप्थ होगा, अब हमारे पास Y का मान है, अब हम इस मान को किसी भी समिकरण में रखकर X का मान ग्याद कर सकते हैं X जमा Y बराबर 20 में Y का मान प्रतिस्थाफित करने पर हमें X जमा 5 बराबर 20 प्राप्थ होगा दोनों पक्षों से 5 खटाने पर हमें X बराबर 15 प्राप्थ होगा समीकरण युग्म का हल X बराबर 15 और Y बराबर 5 होगा वस्तुता 15 जमा 5 बराबर 20 और 15 घटा 5 बराबर 10 प्राप्थ होगा विलोपन विथी प्रतिस्थापन विथी से आप परीचित हैं दूसरी विथी को विलोपन विथी या योग या वैवकलन विथी कहते हैं समीकरणों को हल करने की इस विथी में एक चरको योग या वैवकलन द्वारा समीकरण से विलोपित किया जाता है जब आप दो समीकरणों का योग करते हैं तो आप मुलता उनके सभी भागों का योग करते हैं मान लिजिए कि आपके पास समीकरण है 4X जमा 5Y बराबर 14 घटा 4X घटा 3Y बराबर घटा 10 दोनों के योग से हमें 2Y बराबर 4 पराप्त होता है जैसा कि आप देख सकते हैं 4X और घटा 4X परस पर समाप्त हो गए इसलिए X चर विलोपित हो गया जिसके परिडाम सो रूप समीकरण में केवल 1 चर यानि Y शेश रह गया और अब समीकरण को हल किया जा सकता है हल करने पर हमें Y परापर दो प्राप्त होता है अब आपके पास Y का एक मान है अतहाँ आपको X के लिए एक मान ग्याद करना है इसके लिए किसी भी मूल समीकरण में Y का मान प्रतिस्थापित कर दीजिए और X ग्याद कर लीजिए इस समीकरण में Y का मान दो प्रतिस्थापित करने पर हमें X का मान एक प्राप्थ होगा इन दोनों समीकरणों के लिए आपका हल एक और दो है मान लीजिए कि दो समीकरण इस प्रकार है दो चरों X और Y के रहकिक समीकरण युग्म है जहां A1 बटे A2 परापर नहीं है B1 बटे B2 के यानि A1 B2 घटा A2 B1 बरापर नहीं है शोने के तो इस समीकरण युग्म का एक अजुदिये हल होता है जो निम्न प्रकार है वज्र गुडन का उधारण वज्र गुडन विधी से हल युग्म प्राप्त कीजिए X जमावाई बरापर 6 X घटा Y बरापर घटा 2 हल दिये गाए समीकरण है X जमावाई बरापर 6 इस से प्राप्त होता है X जमावाई घटा 6 बरापर 0 और दूसरा है X घटा Y बरापर घटा 2 इस से प्राप्त होता है X घटा Y जमावाई बरापर 0 हम देख सकते हैं A1 बरापर 1 B1 बरापर 1 C1 बरापर घटा 6 A2 बरापर 1 B2 बरापर घटा 1 C2 बरापर 2 है हल X और Y दिये गए हैं X बरापर B1 C2 घटा B2 C1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 अता हल करने पर हमें X बरापर 2 प्राप्त होगा Y बरापर C1 A2 घटा C2 A1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 हल करने पर हमें Y बरापर 4 प्राप्त होगा अता हल 2 और 4 है दो चरों के रहकिक समिकरणों के युक्म में बदले जा सकने वाले समिकरण ऐसे कई समिकरण हैं जो रहकिक नहीं होते लेकिन जिन हैं मामूली प्रतिस्थापन से दो चरों के रहकिक समिकरण के युक्म में बदला जा सकता है आईए निमनलिखित उधारण हल करें हल मान लें ए बराबर एक बटे एकस और बी बराबर एक बटे वाई तब ए बटे दो जमा बी बटे तीन बराबर दो या तीन ए जमा दो बी बराबर बारा होगा इसे समिकरण तीन से चिन्नित करें और ए बटे तीन जमा बी बटे दो बराबर तेरा बटे च्छे या दो ए जमा तीन बी बराबर तेरा होगा इसे समिकरण चार से चिन्नित कीजे इन समिकरणों को हल करने के पश्चात हमें ए बराबर दो और बी बराबर तीन प्राप्थ होगा चुंकि A बराबर 1 बटे X है इसलिए X बराबर 1 बटे 2 होगा और B बराबर 1 बटे Y है तो Y बराबर 1 बटे 3 होगा यह दिये गए समिकरणों के हल हैं क्या आप चानते हैं किसी समिकरण का कोई बिंदू उसके आलेक पर इस्थित होता है यदि उसके निर्देशांग समिकरण को संतुष्ट करते हैं रहकिक समिकरण का आलेक एक गैर उर्द्वा धर रेखा होती है जिसका स्लोप M और Y बी को प्रतिछेदित करता है साराश आईए हमने जो कुसी का है उसे संग्षेप में दोहराएं दो चरों में दो रहकिक समिकरण एक रहकिक समिकरण का युग्म कहलाता है एक रहकिक समिकरण युग्म का सबसे व्यापक रूप इस प्रकार है जहां A1, A2, B1, B2, C1, C2 ऐसी वास्तविक संख्याएं हैं कि A1 वर्ग जमा B1 वर्ग शुने के पराबन नहीं है एक रहकिक समिकरण युग्म को ग्राफिय रूप में निरूपित किया जा सकता है और हल ग्राफिय विधी द्वारा तथा बीज गणितिय विधी द्वारा दोनों प्रकार से किया जा सकता है ग्राफिय विधी दो चरों में एक रहकिक समिकरण युग्म का ग्राफ दो रेखाएं निरूपित करता है यदी रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करती हैं, तो वह बिंदू दोनों समिकरणों का अधुतिय हल होता है इस इस्तिती में समिकरण युक्म संगत होता है यदी रेखाएं संपाती हैं, तो उनके आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं रेखा पर इस्थित प्रतेक बिंदू हल होता है इस इस्थिती में समीकरण युग्म आश्रित यानी संगत होता है यदि रेखाएं समानतर हैं तो समीकरण युग्म का कोई हल नहीं होता है इस इस्थिती में समीकरण युग्म असंगत होता है बीज गणितिय विधी हमने एक रहखिक समय करण युग्म के हल को ग्याद करने के लिए निम्न विधियों की चर्चा की है प्रतिस्थापन विधी, विलोपन विधी और वज्र गुणन विधी युदि दिये गए रहखिक समय करण A1X जमा B1Y जमा C1 बराबर शुन है और A2X जमा B2Y जमा C2 बराबर शुन है ये एक रहखिक समय करण युग्म को प्रतशित करते हैं तो निम्न स्थितियां विधपन हो सकती है दिक समय करणे करते हैं विधी आपके रहखिक समय करणें